हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं tomato rasam, यानी tomatochaar, जो कि बहुत ही इजी और टेस्टी होती है। हर दिन जब आप दाल चावल खाकर बोर हो जाएँ तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी लगेगी। सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। ये मैंने थ्री मीडियम साइज्ड टमाटर लिए हैं और इनको मैंने रफली चॉप किया है। और ये वन मीडियम साइज्ड अनियंस हैं, इनको थिनली स्लाइस किया है। और ये 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, ये थोड़े करी पत्ता, वन टीस्पून ज़ीरा और ये एक छोटे लेमन साइज़ जितना इमली। ये सारे आइटम्स हम भून लेंगे। और मसालों में मैंने लिया है ये सूखा धनिया one tablespoon, one and half tablespoon red chilli powder, quarter teaspoon हल्दी और नमक टेस्ट के हिसाब से। और ये तड़के के लिए मैंने लिया है वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून राई, करी पत्ता और थिनली साइज्ड अनियंस। ये वन टीस्पून ज़ीरा और करी पत्ता को हम तवे पे स्लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे जब तक कि ज़ीरा अच्छे से भुन ना जाए। ये लीजिए, ज़ीरा भुन गया है, अब हम इसको साइड में निकाल लेते हैं। ये ऑनियंस डालकर इसके अंदर थोड़ा ऑयल डालकर इसको अच्छे से डार्क पिंक होने तक भून लेंगे और निकाल लेंगे। अब उसी में थोड़ा लहसुन भी डालकर अच्छे से भून लेंगे और ये सारे टमाटर मीडियम फ्लेम पर अच्छे से स्लोली भूनते रहिए जब तक सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए, ये किस तरह अच्छे से भुन रही हैं। अब मैं इसको भी निकाल लूँगी और इमली को डालकर थोड़ा पानी डालूँगी और उसको भी अच्छे से भून लूँगी जब तक वो सॉफ्ट ना हो जाए। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को एक मिक्सिंग जार में डालकर इन सूखे मसालों के साथ अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ये देखिए, ये थिक पेस्ट तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए, थिक, ना ज़्यादा पतली और ना ज़्यादा थिन। अब मैं एक कढ़ाई में तेल लूँगी और उसके अंदर राई और ज़ीरा दोनों को डालकर अच्छे से स्प्लटर कर लूँगी और उसी में मैं थोड़े बचे हुए ऑनियंस को डाल लूँगी और उनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। करी पत्ता को भी डाल दूँगी। ये ऑनियंस ब्राउन कलर की हो गई हैं। अब इसके अंदर मैं पेस्ट डाल दूँगी और इसको अच्छे से भूनती रहूँगी जब तक साइड से ऑयल ना निकल आए। इसको ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मसाले ऑलरेडी भुने हुए हैं। अब मैं इसमें पानी और डालूँगी। मैंने दो कप पानी डाला था, आप अपने हिसाब से देखकर डालें और ढककर थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दूँगी। ये देखिए, इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है।
ये अब ये बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसके अंदर थोड़े धनिया पत्ता डालकर अच्छे से डेकोरेट कर लूँगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और इस रेसिपी को सबके साथ शेयर भी करिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो Homemaker_nagma को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अच्छा, तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखें।